Hello friends, the healthcare today में आपका स्वागत है। मैं dr madhusudan और आज हम बात करने वाले हैं Erectile Dysfunction के बारे में, यानी नपुंसकता के बारे में, या जिन लोगों को लिंग में तनाव आने में प्रॉब्लम होती है, सेक्स के टाइम पे जो लोग हार्ड इनफ नहीं हो पाते, लिंग में बहुत तनाव नहीं आ पाता, जिसकी वजह से वो अपने पार्टनर के साथ सेक्स नहीं कर पाते हैं। तो इसकी जो बहुत सारी वजह होती है वो मैं अपने पहले वीडियोस में बता चुका हूँ, शायद आपने देखा होगा। जो नए लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो हमारे पुराने वीडियोस में जाके देख सकते हैं कि इसकी जो जो वजह होती है वो मैंने सब एक्सप्लेन कर रखी है। आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ एक ट्रीटमेंट, एक नुस्खा ऐसा जो आपको इस प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाएगा, आपकी सेक्सुअल पावर इतनी बेहतरीन कर देगा कि आप यकीन भी नहीं कर सकते, आप खुद हैरान हो जाएंगे, आपको इतने बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे इसके। मेडिसिन थोड़ी सी कॉस्टली है, तो जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वही लोग इसे घर पे तैयार करें, क्योंकि इसमें जो कुछ कंटेंट है वो काफ़ी कॉस्टली आते हैं, तो महंगी पड़ सकती है। लेकिन जो बेस्ट नुस्खा है वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इसमें आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको लेना है स्वर्ण भस्म। स्वर्ण भस्म आपको लेनी है 300 एम जी। फिर हीरा भस्म, हीरा भस्म भी आपको 300 एम जी लेनी है। सिद्ध मकर ध्वज ये आपको लेनी है 10 ग्राम। काम चूड़ामणि रस ये भी आपको 10 ग्राम लेनी है। मदन मंजरी वटी ये भी आपको 10 ग्राम लेनी है। मदन मंजरी वटी आज के टाइम पे मेरे ख्याल से कोई भी कंपनी नहीं बनाती है। हम तो अपनी दवाइयाँ अपने क्लिनिक में ही रेडी करते हैं, तो हम ये अपने क्लिनिक पे तैयार करते हैं, लेकिन बाकी कोई कंपनी मेरे ख्याल से अब नहीं रेडी करती है, क्योंकि ये बहुत कॉस्टली आती है, तो हर कोई पेशेंट इसे अफोर्ड नहीं कर सकता, इसलिए कंपनियों ने इसे बनाना ही बंद कर दिया। तो मदन मंजरी वटी भी आपको इसमें 10 ग्राम डालनी है। मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं स्पेशली ये बताऊंगा कि मदन मंजरी वटी को ही कैसे बनाया जाए घर पे, तो वो मैं आने वाले किसी और वीडियो में आपको बताऊंगा। फिलहाल आज इस नुस्खे पर रहते हैं। इसके बाद आपको डालना है इसमें शुद्ध शिलाजीत। शिलाजीत आपको डालना है इसमें 50 ग्राम शुद्ध शिलाजीत डालना है आपको। मार्केट में शिलाजीत के नाम पे कुछ भी बिक रहा है, लेकिन आपको किसी भरोसे वाले इंसान से ही लेना है। शिलाजीत अगर शुद्ध होगा तभी वो काम करेगा। और सबसे लास्ट में आपको इन सारी मेडिसिन्स को आपको एक खरल में लेके घोल के उसको घुटाई करके अच्छे से, बिल्कुल जब वो पाउडर फॉर्म में हो जाए, लास्ट में आपको उसमें पान के पत्ते का रस लेकर उसकी एक भावना देनी है। यानी पान के पत्ते का रस निकालना है, वो उसमें डालना है, उसको इतना गीला करना है कि वो अच्छे से पूरा भीग जाए, फिर उसकी घुटाई करनी है अच्छे से। और जब वो थिक पेस्ट बन जाए, पेस्ट ऐसा हो जाए कि वो गोली बनाने लायक हो जाए, तब उसकी ढाई सौ ढाई सौ एम जी की आप गोली बना करके छाया में सुखा करके रख लीजिए।
जो आप पान के पत्ते की भावना देंगे, एक भावना अगर दे देंगे तो भी काम चल जाएगा, लेकिन अगर आप मेहनत कर सकते हैं तो अगर आप दो बार, तीन बार, पाँच बार, सात बार अगर बार बार पान के पत्ते में भिगा के उसकी घुटाई करेंगे तो इसकी पावर और भी ज़्यादा बढ़ती जाएगी, और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। ये बहुत ही पावरफुल नुस्खा है। एक एक गोली सुबह शाम इस्तेमाल कीजिए गुनगुने दूध के साथ, मीठे दूध के साथ, चीनी की जगह मिश्री का इस्तेमाल कीजिए। आप देखेंगे तीन से चार दिन में ही आपको बहुत फ़र्क दिख जाएगा अपने अंदर। आपको रात को सोते समय, सुबह उठते समय अपने पेनिस में इरेक्शन महसूस होना स्टार्ट हो जाएगा। आपकी जो डिज़ायर है, आपकी जो लिबिडो होती है, जो इच्छा होती है सेक्स करने की, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा, आपका चेहरा एकदम चमकने लगेगा, चेहरा लाल हो जाएगा बिल्कुल। बस आपको ध्यान ये रखना है कि इसके लिए आपका डाइजेशन अच्छा होना चाहिए। कमज़ोर डाइजेशन वाले इसे ना लें, वो इसे नहीं पचा पाएंगे। जिनकी आपकी पाचन शक्ति अच्छी है वही इसे इस्तेमाल करें। साथ में डाइट अच्छी लें, जंक फूड अवॉइड करें, हेल्दी डाइट पे फोकस करें। दूध पियो, जूस पियो, फ्रूट फ्रूट खाएं, ड्राई फ्रूट खाएं, हेल्दी डाइट पे फोकस करना है। तो दोस्तों बहुत ही अमेजिंग नुस्खा है। सत्तर से पचहत्तर साल तक का इंसान भी अगर इसे इस्तेमाल करेगा तो वो भी एक बार बिल्कुल जवान इंसान की तरह सेक्स कर सकता है। बहुत ही ज़बरदस्त दवा है। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो एक बार ज़रूर इसे तैयार कीजिए, इस्तेमाल कीजिए। जो भी आपको रिज़ल्ट मिले हमें कमेंट बॉक्स में आके बताइए। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जुड़े रहिए हमारे साथ। हम रखें आपका ख्याल।